हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं यार कितने गर्मी हो रहे है यार इसे वले को बुलाया तो था लेकिन आया निए अच्छा यार राहुल यह कहां ले आया तू हमें यह तो किसी की प्राइवेट प्रॉपटी लगती है हाँ यह देखो यह किसी दुग्गर चोला के महरानी की जगा है यार राइट कुछ नहीं यार यह बोड तो ऐसे दिखावे के लिए हाँ यह प्रॉपटी तो सालों से ऐसी पड़ी है यह किसी को पता भी नहीं चलेगा हम यह आई भी थे चलो वाउ नाइस प्रेस या यह जील के पास ना बहुत ही खुब सुरक जगा है हम भई रुकें है यार मितेश हमारी शादी होने वाली है इसका मतलब मेरे पास सिर्फ यह महिना है मेरी आजादी का तुम्हें शादी को लेकर कोई डाउट नहीं है ना मैं बेबी मुझे तो कोई डाउट नहीं है हाँ तुम अपना सोच लो थीक है थीक है तुम इतने भी बुरे नहीं है प्रुया तुम्ने कुछ आ वाद सुनी pitish वहां पर कुछ थ है हना अँरे देखते है ना meaningful क usar करे यल्या करे करे टाँ आए आर वीए आरो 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 मेपे! वार! मेपे! यारा थारा! अठाइ! üzज अज आषब इस नफी पुछिस फजट चे आफान? sir उप एसी झीस्ट मेर प्नी लाइ भीफ जब कवीन अब हमें क्रिमिनल को पकड़ने के लिए दूसरे ग्रह पे जाना पड़ेगा पहले तुम्हें बेच दूंदा में बच्चों जिसे बातें मत कर अफ्रेडी एक बात पक्की है कि अगर प्रटोरी इसे पाने के लिए कुछ भी करना चाहता है तो इसका एक ही मतलब है कि यह बह सुद्किम्ती चीव समझें नीवरतामब। वो मेरे था है लिए वाले उसे उठाकर ले गए हैं बरेंगे सबके सब फराह अँगा प्रतानी काह रटाल रहे कानून था आंदा है कि ए ए परक्रटी यूजास कर दे आंदी है बॉस नीवरतामब। वो अब्ही से आईडी के पास है इसका मतलब क्या हमारा प्लैन चोपट हो गया? जहां से एडी की सोच खत्म होती है और वहां मेरी सोच शुरू होती है यह सब तेरे बाप की वज़े से हुआ है उसी की बेवकूफी की वज़े से नेबरतांबा सी एडी के हाथ लग गया और अब तू तू ही उसे वापस लेकर आएगी लाएगी ना? लाएगी? वो मेरे साथ ही था लेकिन जैसे मैंने मुड़ के लेका वो खाया वो चुका था तुम्हारा मतलब है? वो अजगर? वो अजगर मेरे मितेश को का गया जो मतलब है? वो अजगर मेरे मितेश को दुनना होगा चलो वो अजगर वो अजगर वो अजगर वो अजगर वो अजगर कि कर नहीं हो नगे आज में लोग और यहां हमारी न अज क्ला कि महारानी fråश उख Śर मारी प्रपरटी हैं इसमें तुम लोग खुसा क्षिय है फिर लेकिन हमसा मुसीबत में है एक अजगर ने हमारे दोस्को निकलता है अजगर मिल गया है और जल से जल्द यहां आने के लिए को एक अजगर अपकी प्रॉपर्टी में क्या गर रहा है वो हमारा पाल्टु अजगर है जहार अखा था उसे वहां से निकल गए वो जो कुछ भी हो फिलाल हमें हमारे दोस्को बचाना है और वो कैसे करोगे तो अजगर को मार कर वो सकता है मितेश जिंदा हो उसे अजगर के पेट से बाहर निकालना होगा देखिए आप लोगों के साथ जो भी कुछ हुआ हमें उस पात कर दुख है लेकिन हम अपने दोक्तर का इंफर्म कर दिया है वो आ रहा है लेकिन तब तक तो मितेश मर जाएगा चुप रहो यह सब तुम्हारी गलती है अगर तुम लोग गैर कानुन करीके से हमारी प्रापटी में नहीं घुसाते हैं तो यह सब होता ही मैं जा रहा हो अपने दोस्को बचाने और ऐस करने से तुम में से कोई मुझे नहीं रोप सकते हैं तुम्हें गॉली मार नहीं मार दो मैं जा रहा हो अपने दोस्को बचाने हैं कर दोस्को बचाने हैं कर दोस्को के झालतेbildung से कि लेके अजे मार्या कर दुम्हें कि उरे खेवीं में लेका РАव्यों minimum कि एकाची ज़ है सरन 이 month already श्रूसीट है कि आज नक्षा यह जय वंति ऑनक्षा कहुंझाएंगा जहां। क्टरी डंस पहुचने के लिए तड़ प्रह जो शरन क्टरी कॉक हएं नक्षए को सकता इसनक्षे । इसनक्षे के साथ कोई लेना देना हूं यह लेकिन यह केसे पता चलेगा, कि यह नक्षा केच्छा के का है? पहले तुम हम यह पता लगाना है पुर्वे, कि गटोरी डम्ता इस नक्षे के पिछे क्यों पढ़ा है? सर! सर, यह पार्सल निउस चैनल की तरफ से आया सर, मगर सेंडर ने नाम ये लेका है सर, पता नहीं किसने में विला CID Only यह बागो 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 इनिश जाग क्यू बागो? हाँ? अँअ, मुझभी ने क्या था यहां पे, पिछली बार केक ले गया है पंकुछ राइख रेलो सर रहो इदर प्लीज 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 क्या लगता है अलका है सर बॉम तो नहीं लगता है ठीक है खोलो इसे उदर संबल के मृइकलब कठाग। मृटओ बिद्रेइब बिल्डरेव को चला कर देख थेंसे ए究sters की निए जानते हो ना इसकी हालत क्योंके मेरा कुछ समान तुम्हारे पास मेरा नी प्रतांबा अब मैं क्या करूं काटोरी की गोली तब ही निशना चुकती है जब काटोरी चालता कि बारा गंटे में किला रोड सामान के साथ क्या हुआ कहां आज कर दोक्टर प्लीज परेशान बतों यह मैं तेखता हूं आज कर मर्चुका है आज कर मर्चुका है आज कर मितेश का क्या हुआ शायद वो भी मर्चुका है लेकिन रानी साहीब उसे निकालने के लिए हम अज कर का पेट काटना पड़ेगा जो कर ला है किजी पैसे भी वो अज कर मर चुका है जायगर रायमा को बचाना है तो हमें काटोरी की सारी बाते मांदनी पड़ेगा सर बाम एक्सपर्ट आपने बाम को तो देखा है च्या लगता आपको कैसा बाम है वो सर मैं कुछ दिखाना चाहता हूं एक बाम के फटने से यह हल है अगर सारे बाम फट जाएंगे तो क्या होगा सर पुरा शेहर बरबाद हो जाएंगे अम ऐसा नहीं होनी देंगे पता लगा लेंगे इस शेहर में कहां कहां पर बाम लगाए गए और उनका रिमोर्ट भी ठुटना होगा सर सर वो मजदूर बंदिनी कुकरू उसका पता चल गया है सर वो शेहर के बार किसी बड़ी सी कोठी में रहती है बंदिनी कुकरू अब ये बंदिनी कुकरू ही बताएगी इस बाम के बारे में यहां रखो मितेश अब बताएग्ध। प्रिया इस बॉड़ा है मितेश तुम रोक ही रही हो तुम अठीक हूँ हाँ प्रिया में ठीक हूँ देखो मितेश प्रिया तुम जिन्दा हो तो फिर तुम ये कुन है इस आदमी के सिर पर गोली लगी है होली लेकिन यह है कौन और हमारी प्रापटी में कैसे गुसाया मतलब यह मामला अजिगर के निगलने का नहीं है यह मर्डर केस है हमें फॉरन सी इडी को बुलाना पड़ेगा हाँ यू दर्वर विए तुम्हें टचेश की मेरे बैक्स को हाँ ब्रेंस के तरे तुम लगों का अचकल पता भी है कितना कॉसलियस बैक्स है वो कॉसलियस एक लाक्स का है सरेंटीनोस कंपनी का खेर तुमने का नाम चुना होगा इसका सोरी मेडम बल्ती होगी गोज नाओ, यू बलड़ीज फूल्स मिजबंदी में कुकुरू एक्चुली इस दे बैंडीज वोज यूस? हम लग C.I.D. से हैं कुछ बात करनी है आपसे सो करो ना, बठारी आपसा मेरी अपॉइंटमेंट्मेंट्स है डूटीस पालर्स में इंपॉर्टिंस मीटिंग्स पे जाना है मुझे हो, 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 हो अचा, अचा बात यह कुकुडू मैडम की आप कईपर काम करते थी ना पहले किसी बिल्डिंग में मजदूरी का काम इते उठाना, पत्थर उठाना, है ना तो उसी बिल्डिंग में एक बॉब मिला है, बॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉबॉब साहिब, छहे साल पहले ना मैं उस बिल्डिंग में काम करती थी और उस दिन मैंने देखा वहां की मैंने उस दिन उस बिल्डिंग के बिल्डर को भी बताई थी ये बात तो उसने कहां की बंद रखो अपना मूट पिर क्या, उसके बदले में मैंने तो कह दिया उससे, मेरे से मैरिजेस कर ले, वरना मैं सब को बता देगे ये बात, फिर उसने मेरी बात मान ली, मेरे को मैरिजेस की उसने और यहां पर लाकर रखा, अच्छा, उन लोगों को तो पहचान सकती हो ना, जिन्हों ने वो बॉम को रखा था, तुमने देखा है उने, साहिब ओ, एक आदमी था, निलेश नाम था उसका, निलेश, कहा है ये निलेश, वो तो हॉस्पिटल में बढ़ा है सर, ऑपरेशन के बाद, शायद अभी भी कोमा में ही है वो, निलेश शायद कोमा में है, तो चला, चल कर देखते हैं ऌदिसर क्र देखते हैं, क्यों क्यों करुंए। हम महारानी तेलोतमा हैं. दुगर्चोला एस्टेट की मालक हैं. यह हमारी एस्टेट है. और यह बॉड़ी अजगर की पेट से निकली है. यह कुण? यह यह लो कुन है? यह सारा हंगा माईनी के वज़े से हुआ. यह हमारी एस्टेट में घुसाय थे. और हमारे पालतू अजगर को भी मारती है. वो अजगर पालतू था? आप जानती है ना, जंगली जानूरों को बिना परमेशन के पालना गार कानूनी है? वो बहुत छोटा सा था जब यहां आया था. फिर यह एस्टेट जैसे उसका घर बन गया. लेकिन इन लोगों ने उससे पीट-पीट के मार ले. आप शायद भूल रहे हैं, उसने इंसान को निगला था. और सर, इस आदमी की खून से हम लोगों का कोई लेना देना नहीं है. ठीक है, अभी आप लोग जा सकते हैं. लेकिन जरुद पड़ी तो दुबारा बोलाएंगे. अपने अपने कॉंट्रेक्ट नंबर और एड्रेस दे दो. जी. अंकर. Sir. रहे. Sir, इसके मात है की पीछ पीछ गोली मारी. Sir, इसके पास कुछ नहीं है, sir. कोई अडेंटिटी नहीं है. अजगर जैसे खतरनाक जानवरों को आपने एसे खुला कैसे चुड़ रखा था. इसनी बड़ी स्टेट है, आपकी कहीं से कोई भी गुच सकता है. हमने उसके लिए बाड़ा बनवाय था. लेकिन वो उसे तोड़ के निकल गया. और एक आदमी को निकल गया. ओपर से गोली भी लेगी इस आदमी को. आपकी गार्स तो यहां हर समय रहते हैं. गोली चलने की अवाज किसीने कैसे नहीं सुनी? लेकिये, मैया का मैनेजर, रनभी, अगर किसी गार्ने कुछ सुना हो था, तो मुझे जरूर बताता. सर, हो सकता उसे कहीं और गोली मारी गई हो, और लाश खुला के यहां फेक दिया गए हो. हमें सिखाने की कोशिश मत करो. और तुम लोग इतनी आसानी से चुटकारा नहीं पा सकते, समझे? एक आदमी को गोली मारी गई है. किसने किया यह सब? ओफिसर, हमारा यकिन कीजिए. हम में से किसी को भी इसके बारे में कुछ नहीं बता. इकमी बड़ी स्टेट हैं, सेकड़ो एकवज में फैली हुई है. हर बात पे नजर रख पाना पॉसिबल नहीं है. और हम तो यहां रहते जोंगे. विदेश में रहते हैं. बंदूग की गोली लगी है. सर, हम इसे किसे ने भी नहीं मारा. वो हम पता लगा लेगा. पेड़ी, इन सब गाड़ की गन लो और बॉड़ी को परणसी क्लब बेजो. देखो तो सही, जो गोली से लगी है, वो किस गाड़ की गन से चली है. और इस पूरे स्टेट को चान मानना हो गहा है. सर, घंटों होगे सर, कब से ढून रहे हैं, कुछ भी नहीं मिला. और यह जंगल भी खतमने का नाम नहीं ले रहा है, सर. सर, शायद महरानी और उसके लोग सही कह रहा है. यहां कुछ हुआ होगा, ऐसा लग तो नहीं रहा है. कुछ तो हुआ है यहां पर. यह देखो, यह अज करके रेंगने के निशान? हाँ, सर. मतलब वो लड़का यहां मिला था अजगर से? लड़का यहां पर मिला था, तो गोली भी आसपास ही चली होगी. सर, यह जूता? यह तो किसल लड़की का जूता लगता है? लड़की का जूता? सर, मतलब उस लड़के के साथ यहां पर एक लड़की भी थी. गवाज यहां से आ रहे? सर, अब क्या को रहे? हिल्ला मत, हिल्ला मत. जबीन पे जो वाइब्रेशन होती है, उसके थरथराट से समझ जाता है कि उसका शिकार कहा है. इदम शांत खड़े रहू. सर, मतलब शांत जबीन पर शांत खड़ेशन है. सर, मतलब शांत खड़ेशन है. हाट वटोस अनुके? अजगर ने जिस आदमी को निगला था, उस आदमी की मौत गोली लगने से लिए. लेकिन उसकी गर्दन पर मुझे एक चिपी लिए चिप? कैसे चिप है? ट्रैकिंग चिप है अभिजीद, तुम जल्द से जल्द फॉरंच से लाइबा जाओ ओक सर, थैंक्यू बई मैच चलो रुक जाओ कॉनो तुम लोग और या क्या कर रहे हो एक मिनट, अपने अतियार निचे रखो हम लोग CID से हैं अब लोग कोन है? मेरा जीव, मिस्टर अभे कुमार के वाँसी आया हूँ उनके बेटे अमन कु किसिने कि नैप लिया है हम लोग उसे ढूंटे हुए यहा तक आया हुए है अब अभे कुमार वो बहुत बड़े इंडस्टिलेस्ट जी हाँ वोई ही और ये बोड़ी अजगर की पेट से निकली है सर इसके मात है कि पीछ पीच को लिमाना ये अमन ने क्या कपड़े पहने थे? पीला शट और जीन्स अंकर? सर अमन का पिता जी को फॉरें से क्लिब लेके आँ है सर सर मिस्टर अभे ये अमन की डाड़ आईए अब जी अब जी देखिए हम चाहते है कि आप इस बोड़ी को देखकर आइडेंटिफाइ करें कि ये आप ही का बेटा अमन है अब जी अब जी अब जी अब जी अब जी आई आई देखिए अब जी अगर हमें अब जी कोनी तद पहुंचना है तो हमें आपके मदद की बहुत जरूरत है कि हम बता सकते हैं ये सब कैसे हुआ सर अमन का किट्नाप हुआ था और किट्नापर्स ने मुझे धंकी दी थी कि अगर मैंने सी आइडिया किसी और को भी ये ख़बर दी तो कि मेरे बेटे को माट डालेंगे तो उन्होंने फिरोती में क्या मांगा सर उन्हें मेरा प्राइवेट प्लेइन चाहिए था प्राइवेट प्लेइन क्यों स्मगलिंग के लिए उन्हें कोई consignment इस शेहर में लाना था उन्हें पता था अच्छी तरह से कि मेरा इस शेहर में कॉंटेक्स है हाइप्रोफाल कॉंटेक्स है और मेरे प्लेइन को कोई नहीं चेक रहेगा सर वह consignment मुंबई शेहर में पहुच गया तो क्या किड्नैपर्स ने अपना वादा तोड़ दिया, अमन को मार डाला उन्होंने हाँ सेर, मैं उसके साथ हमेशा बॉडिगाड रखता था ताकि उसे कोई नुक्साम में पहुचा पाए मगर फिर भी, किड्नैपर्स ने उसे मार दिया सेर और उसके बाद से आज तक, उन लोगों ने मुसे बात तक नहीं किया देखें अबेजी, जहां पर अमन को अजगर ने निगला था वहां पर हमें ये एक लड़की का जूता मिला क्या कोई लड़की थी अमन के साथ उस वक्त लड़की? एज़ा? हाँ सर रीचा, सर रीचा अमन के गर्लफरेंड है और उस दिन रीचा अमन के साथ ही थी अमन के शरीर पर, मेरा मतलब है उसके गरदन पर हमें एक छोटे सी जिप मिली सिर्वची मैने अमन के गरदन पर लगवाई थी क्यो? अमन को हमेशा धमकी भरे फोन आती थी मुझे डर था कि कहीं उसके साथ कोई हाथसा नो हो जाए इसलिए वो कहां जा रहा है, क्या कर रहा है इन सब का ट्रैक रखने के लिए मैंने उची कुसके गर्दें पर लगाई थी सिर जो सब अगर अमन और रिचा साथ में थे तो पर यह रिचा कहां गायब हो गए रिचा, रिचा जो कुछ भी हुआ है मारानी दिल उत्तमा के डुगगर चुलाई स्टेक में हुआ है यह सब क्या है यह देखकर तो कोई गधा भी बता सकता है कि यहां कुछ गढ़ड़ हुई यह सब यहां केस है देख क्या रहे हटाओ इसे जल्दी चलो सी आईडी के आने से पहले यह सब जला दो यह क्या है यह तो ड्रोन है हमारी पिच्चास काक्चर कर रहा है उड़ा दो इसे अभीजित अरे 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 मारानी फिलो तमा जी यह कहां जाने के तैयारी हो रही है कौन अमन कौन रिचा हम तो इन्हें जानते तक नहीं है देखिए हम किसी जंजट में नहीं बसना चाहते थे इसलिए सारे सबूत मिटा कर यहां से भाग रहे थे और हम यह सब क्यों करेंगे हम तो अज सुभा ही मंबाई पहुचे है ठीक है वाह अंदर लिखा हुआ है बचाओ क्यों संजाजी आपका गया गया ना जब अंकर कुछ करो यार खड़े क्यों हो हाँ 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 सर यह सब मैंने क्या था इसके बदले मुझे बहुत सारे पैसे मिलने वागा था अज़ा आपका जिसने का एस उम्जा निलागा है किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा अगर मैंने सासाथ दिया तो वो मुझे पांच लाग रूपे देगा और वो सिफ रिचा और आमन को बंदी माना के रटना था ता था रिचा का है रिचा रामन भाग और वो आदमी और उसके साथ यह उन दोने को पखड़ने के लिए जेंगल में उनकी पिछे दोड़ पड़े सर उसाथ में का नंबर चाहिए आमें जो तुम्हें पांच लाग रूपे देने वाला था यह सर जेवंती फोन ट्रैक करो डड़की बहार आजाओ आमें पदा तुम यही कही हो अपने आप बहार आजाओ एंगे लाण एपन आपमर बचाहिए बहुत परिषान गर लिया अबमर है को तो हम लोग CRD से है मैंने अमन को बचाने के बहुत कोशिश की शांटो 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 बताओ क्या हुआ सर अमन और मुझे बंदी बना कर छोपड़े में रखा था और उसके बाद हम वहां से कैसे भी बचके निकल गए सर लेकिन यह बदमाश हमारे पीछे पड़े वे थे और और इन्हें अमन को गोली वार दी उसके बाद क्या हुआ उसके बाद अमन लोड़कता हुआ चटान से कही दूर चागे रहा और मैं जल्दी से उस चटान से नीचे उतरी और फट मैंने देखा बचाओ कोई है है कोई है बचाओ है कोई है मैंने अपन को बचाने की बहुत कोशिश की सर पर पर यह उद्धे मेरे पीछे पड़े हुए थे इसलिए मुझे वहां से भागना पड़ा अचा रचा तुम तुम किसी डील के बारे में जानती आमन के जब हम लोगो बंदी मना कर रखा हुआ था तब मैंने डील के बार में सुना तो था बोलो के रहे थे कि डील फाइनल हो गई है और मीटी किसी ओएसी स्टूडियो में होनी है ओएसी स्टूडियो माल तो पूरा आगिया ना माल दिखाओ जिसा तुम चाते दे प्रवीन सारे के सारे आटोमेडिक हतियार मशीन गरेनेट स्नाइपर लाइफल सारे के सारे के सारे फ्रांस से इंपोर्ट करके मंगाये क्या बात है दिल खुश हो गया एक बात तो कहनी पड़ेगी मुझे तो ये यकीनी नहीं हो रहा है के इतनी सक्ट चेकिंग के अंदर ये हतियार तुम हिंदुस्तान में ले आए बहुत खुब राजियो ये तो हमारा काम है ये तो बंदूख देख रहो ना इसकी गोली पर स्पेशल डायमंड कोर्डिंग किया गया है जो सक्त ते सक्त कोज को भी चीर सकती है डन डेल पकी पहला पैसा हाँ ये लो जितने में तेहुआ अधप पूरा है मुमर जब काम कर करें बहुत शगर मुझे मौल रखो अधर निकाल ड़ा पाद गड़ राजीर अमन का बड़ीकार्ट अधर आडतर वा हुई आक तोढ़ क याओ हुई आक तोब Two-ahan याओ हुई आक, याओ, या हुए रदियो फ्छीं, याओछ्ट याओग मैं आक सब्सक्राइब कियों किया तुमने ये साब बताओ क्या करूं साब सिर्फ साथ हजार रुपे वो भी महिने के आज की जबाने में क्या होता है साब इतने प्रेसों का कुछ नहीं करोड़ पती था वो और इतने साल इमान दरी से नोगरे करकर कुछ नहीं मिला साब लो गया उसका बेटा हमेशा के लिए अब कम भी नहीं आएगा वो अब है तुम्हारा मालिक था, पर तुमने उसे दोखा दिया, इसकी बच्चे की जान बचाने के लिए तुम्हें पैसे मिलते थे, पर तुमने उसके बेटे की रखवाली नहीं की, जान से मार डाला तुमने उसे, कभी सोचा था, अब तुम्हारी रखवाली कौन करेगा, आस कि असी का फंदा? हम? यह क्या? मेरे स्वागत के लिए सिर्फ एतने लोग? कोई फोर्स नहीं, कोई स्नाइपर में? कितनी बेबस है, C.I.G. मैं या तुम सब के सामने बिलकुन नहता खड़ा हूँ और तुम लोग मेरा कुछ भी नहीं बिगाड सकते राइमा काई तुम बड़ी जल्दी में हो इसे भी? वहले मेरा सामान मना सेर्फ यसेटी कर दोड़ा वहले मेरा वहले मेरा वहले में वहले पार्वेवभ सब कुछ बिलकुल वैसा ही है, जैसा तुम चाहते थे राइमा सबर कफल मीठा होता है सिपी किस वाइमा किर्ण दोड़ें है में यह जबी दूग है यह अना किस फिटिए प्येकर वगएरा लगाना प्च्छोग के केलें ऐसे भी अब तुम्हारी उम्र नहीं रहे खेले के लिए कि अपटोरी रायमा। वहाँ रायमा। तुम तु जानते यो ऐसी भी है। एविल्यूशन। पहले इंसान एक जानवर था पिर दीरे दीरे वो खड़ा गए। उसे अक लाए। और फिर उसे अविश्कार किया पहिये का चक्का टायर और आज आज उस टायर के विज़े से दुनिया कहा के कहा पहुच गए यह ना? सर यह कटोरी मेरे निशाने पे है निशानों लगाओ किया सर? नहीं अभी नहीं यहां असपस टायर कहा है ठुड़ो सर राइमा राइमा संबल के सर इसके आलत तो बहुत कराब है एंब्यूलिस बलाते हो सर यह कटोरी तो हुआ के हमसे दो कदम आगे निकला हां मगर कब तक और कहां तक आगे निकलेगा पता तो हम लगाई लेंगे अगर जीत तो हमारी होगी झाल झाल सर दो सर यह